हाय एवरीवन, स्वागत करते हो आपका अपने चैनल grahany garden vlogs में। दोस्तों आज सुबह से ही बहुत तेज़ बारिश हो रही है। अभी आपने देखा कि कितनी तेज़ बारिश हो रही है और इस बारिश के मौसम में हम बाहर कहीं जाने का तो सोच ही नहीं सकते हैं। थोड़ा खुला मौसम रहता है तो हम लोग सोच भी लेते हैं कि चलो कहीं बाहर घूम के आते हैं, लेकिन आज फिर मैंने सोचा कि चलो आज कहीं बाहर जाना तो है ही नहीं, तो चलिए आज घर में क्या करना है कि टाइम पास हो जाए। तो मैंने सोचा चलो आज मैं अपना जो डेली रूटीन वाला blog है वही बना लेती हूँ, ताकि मेरा टाइम भी निकल जाए और मेरा blog भी रेडी हो जाए। तो बस आज मैं अपने डेली रूटीन का blog बनाने के लिए लग गई सुबह से ही। और सुबह सबसे पहले हमारा जो काम होता है वो तो हमें करना ही होता है, चाहे कहीं जाना हो या ना जाना हो, पानी आए या ना आए। वैसे अभी तो बरसात का मौसम चल रहा है तो कह ही नहीं सकते हैं कि कब पानी आ रहा है और कब बंद हो रहा है। तो उसी इसमें हम लोग जब कहीं नहीं जाना रहता है तो बस अपने घर में काम करो, और जो अगर अपन को कुछ करना रहता है तो बस टाइम पास के हिसाब से अपना काम करो। और जब घर में अगर कोई नहीं रहता है तब तो और भी ज़्यादा बेकार लगता है, क्योंकि आज मैं अकेली ही घर में हूँ, कोई भी नहीं है घर में, बच्चे तो सब बाहर है और हस्बैंड जो थे वो ड्यूटी चले गए हैं। अब अकेली हूँ तो सोचा क्या करूँ क्या करूँ, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तो मैंने सोचा चलो आज मैं आज डेली रूटीन का blog ही बना लेती हूँ। बहुत दिनों से सोच रही थी वैसे कि डेली रूटीन का blog मैंने नहीं बनाया है, तो आज ये मौका आ गया है तो मैंने सोचा कि चलो मैं आज छोड़ती भी नहीं इस मौके को, क्योंकि पानी आ रहा है तो पानी के साथ साथ में हमारा जो काम है वो भी काम होना बहुत ज़रूरी है। तो बस सुबह का जो हमारा डेली रूटीन का काम रहता है वो तो सभी के घरों में डेली होते ही रहता है। झाड़ू लगाना है, पोछा लगाना है, बर्तन साफ़ करना है, नहाना है और फिर थोड़ा बहुत नाश्ते के लिए बनाना है, खाना बनाना है, मतलब हमारी डेली की रूटीन ऐसे चलते ही रहती है। लेकिन दोस्तों जैसे ही मेरा पूरा घर का काम हो जाएगा और जब मैं नहा धोकर रेडी हो जाऊंगी, उसके बाद में मैं एक छोटी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि अभी बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में हम लोग घर में ही रहते हैं तो कुछ चटपटा सा ऐसा खाने का हमारा हमेशा मन होता है, लेकिन टाइम नहीं रहने की वजह से हम लोग नहीं बना पाते हैं और टालते रहते हैं कि चलो आज बनाएंगे, कल बनाएंगे। लेकिन बरसात के मौसम में कुछ ऐसी अलग सी जो चीज़ें रहती है ना, हमारा खाने का मन तो होता ही है। आज मैं उसकी छोटी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए दोस्तों। मेरा जो daily रूटीन का vlog है वो तो चलते ही रहता है, क्योंकि सभी के घरों में यही होता है, सब हाउस वाइफ यही करती है। लेकिन आज मुझे ये मौका मिल गया है क्योंकि पानी तेज़ आ रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि चलो छोटी छोटी जो हमारे घर की जो बातें होती है, मतलब हमारे जैसे डेली हम क्या करते हैं, कैसे करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं। किसी किसी का छोटा घर रहता है, किसी का बड़ा घर रहता है। है तो हमारा छोटा ही घर, लेकिन काम तो जो है वो करना ही रहता है। तो बस मैंने पूरा झाड़ू पोछा करके यहाँ नहा धोकर आ गई हूँ और उसके बाद मैं थोड़ा रेडी हो जाती हूँ, क्योंकि बाल मेरे पूरे गीले हैं। दो दिन हो गया था बाल नहीं धोया था, क्योंकि अभी वैसे गर्मी के मौसम में तो ये मान के चलिए कि डेली या फिर एक दिन के बीच में हमें धुलना ही रहता है, लेकिन ऐसा मौसम रहता है तो बाल वगैरह भी नहीं सूखते हैं। उसके लिए हम लोग थोड़ा सा एक दिन और ज़्यादा लेट कर लेते हैं, मतलब दूसरे दिन या फिर तीसरे दिन धुलते हैं। तो आज मेरा भी तीसरे दिन हो गया था, तो मैंने सोचा चलो आज मैं बाल धुल ही लेती हूँ। और पंखे में तो वैसे भी सूख ही जाते हैं, तो थोड़ा गीले जो बाल रहते हैं हमारे, थोड़े गीले बालों में हम लोग सुलझा लेते हैं तो हमारे बाल ज़्यादा टूटते नहीं हैं। इसलिए बस हल्के हल्के मेरे बाल गीले हैं, क्योंकि मैंने टॉवेल से पूरे बाल पोंछ लिए थे, तो ज़्यादा गीले नहीं है। तो वो बस थोड़ा सा मैंने इसको मतलब सुलझा लिए है। और सुलझाने के बाद में क्रीम वगैरह मैंने नहीं लगाई थी फेस पे, तो क्रीम क्योंकि नहाने के बाद में तो फेस पे क्रीम लगाना ही रहता, नहीं तो स्किन पता नहीं ऐसी हो जाती है ना कि ऐसे रफली टाइप की, चाहे कोई भी मौसम हो, स्किन ऐसे खींचने लगती है। इसलिए क्रीम वगैरह लोशन वगैरह तो हमको लगाना ही रहता है, तभी अच्छा लगता है फेस, हाथ पैर हो या फिर कोई भी स्किन हो। वैसे गर्मी के मौसम में तो अगर कोई भी क्रीम वगैरह नहीं भी लगाए तो चल जाता है, लेकिन ठंडी हो या बरसात हो उसमें तो हमें लगाना ही होता है, नहीं तो स्किन खींचने लगती है। तो चलिए यहाँ तो मैं रेडी हो ही चुकी हूँ। अब उसके बाद मैंने जो आप लोगों से शेयर किया था कि छोटी सी मेरी जो रेसिपी है, अभी बरसात का मौसम चल रहा है तो चटपटा खाने का मन तो सभी का होता है, लेकिन सोचते रहते हैं कि क्या बनाएं क्या बनाएं। तो बस कल मार्केट का दिन था, आज भुट्टे लाए थे, तो मैंने सोचा चलो आज इसका स्वीट कॉर्न जो है हमारे, क्योंकि बरसात के मौसम में ही हमें ऐसे अलग-अलग चीज़ें खाने को मिलती है और टेस्टी भी लगती है। और अभी वैसे भी घर में ही रहना है तो टाइम पास करना ही है, तो कैसे करना है उसके लिए बस मैंने तीन भुट्टे ले लिए हैं और एकदम ताज़े ताज़े हरे हैं और एकदम इतने सॉफ्ट है ये भुट्टे। और इसकी अगर हम लोग रेसिपी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो यहाँ जो मैंने तीन भुट्टे लिए थे, इस तीनों भुट्टों के दाने हमें इकट्ठे कर लेना है, क्योंकि दाने वैसे हम लोग अगर चाहे तो भून कर भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं भून कर भी खाते हैं तो। लेकिन गैस पे क्या है, उतने अच्छे से भूनते नहीं है, टाइम भी लगता है और फिर अंदर से कच्चे रह जाते हैं तो खाने में मन नहीं होता है। इसलिए अगर ऐसी रेसिपी अगर हम लोग बनाते हैं तो चट करके खा जाते हैं सभी लोग। अभी तो मैं अकेली फ़िलहाल घर में हूँ, इसलिए मैं आराम से वीडियो भी बना रही हूँ, शेयर भी कर रही हूँ, बातें भी कर रही हूँ, अपना काम भी कर रही हूँ, क्योंकि हमारा जो डेली रूटीन का जो blog रहता है ऐसे ही होता है दोस्तों। तो हमारे यहाँ दाने पूरे रेडी हो चुके हैं और मैंने एक से डेढ़ गिलास लगभग मान के चलिए पानी डाल दिया है। और जब पानी हमारा थोड़ा उबाल आ जाएगा उसके बाद में हमें इन दानों को डाल देना है जो हमने स्वीट कॉर्न के किए थे। थोड़ा सा पाँच मिनट तक हमें इसे उबाल लेना और हल्का सा इसमें हमें डाल देना है नमक और पाँच ही मिनट उबालना है, ज़्यादा नहीं उबालना है, क्योंकि वैसे भी इतने सॉफ्ट रहते हैं, इतने कौले रहते हैं कि और बहुत ज़्यादा मीठे रहते हैं। स्वीट कॉर्न मतलब मीठापन ज़्यादा रहता है। तो इस मतलब पाँच मिनट उबाल कर हमें जब ऊपर आने लग जाए हमारे, तब हमें इसे निकाल लेना है और कढ़ाई में तेल डाल देना है गरम करने के लिए। और फिर देखिए इसके बाद में मैं कितने अच्छी टेस्टी रेसिपी बनाने वाली हूँ। आज बहुत ही आ, मन हो रहा था, बरसात होती है तब अक्सर करके ऐसे पकोड़े हो या फिर कोई नई नई ऐसी चीज़ें हो जो हमारा खाने का मन होता है, क्योंकि ये जो खाली दिमाग रहता है ना, खाली दिमाग में कुछ ना कुछ चलते ही रहता है। तो इसमें मैंने छोटी चम्मच से दो चम्मच बेसन डाल लिया है और आ, नमक मैंने पहले ही डाल दिया था इसलिए बहुत कम लिया है, और वो भी है काला वाला नमक, मतलब आधी चम्मच से भी कम नमक लिया है काला वाला। और साथ में थोड़ा सा और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए आधा चम्मच डाल दिया है मैंने इसमें आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर मेरा होममेड है, मैंने घर में ही तैयार करके रखा था। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी पहले से अपलोड है, अगर आप लोगों को नहीं, नहीं पता होगा या नहीं देखी होंगी तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसमें थोड़ी सी मैंने हल्दी डाल दी है और टेस्ट के लिए लाल मिर्ची पाउडर, और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मिक्स करने के बाद में हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनने वाली है आज की ये रेसिपी कहो या फिर हमारा नाश्ता कहो, ब्रेकफास्ट, क्योंकि अभी क्या सुबह का समय है और सुबह के समय में गर्मा गर्म अगर बरसात के मौसम में अगर ऐसे नाश्ता मिल जाए तो फिर क्या बात होती है। तो देखिए यहाँ मैंने थोड़ा थोड़ा करके हमें डालना है, इकट्ठे नहीं डालना है, क्योंकि अलग अलग हमें मतलब थोड़ा जो स्वीट कॉर्न होते हैं ना, थोड़े खुले खुले में पकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। चिपकते तो वैसे भी नहीं है क्योंकि हमने एकदम इसे सूखा सूखा कोटेड किया है, पानी इसमें ऐड नहीं किया है, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं दोस्तों। इस प्रकार के अगर रेसिपी अगर आपने नहीं बनाई होंगी तो अपने बरसात के मौसम में बहुत सारे स्वीट कॉर्न मिलते हैं अभी, मतलब भुट्टे मिलते हैं, और वो ताज़े भुट्टे के हम लोग बहुत ही टेस्टी ऐसी रेसिपी बना सकते हैं। तो देखिए अब तो मुझसे बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा है, इतने अच्छे टेस्टी दिख भी रहे हैं और बने तो ज़रूर होंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैंने मिक्स किए हैं, सिंपल ही लेकिन बहुत टेस्टी बनते हैं ये ऐसे, तो बहुत टेस्टी लग रहे हैं। तो दोस्तों आज का मेरा पूरा ब्लॉग कंप्लीट हो चुका है। आप लोगों को कैसे लगा टाइम पास वाला ब्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर कीजिए। चलिए मिलते हैं ऐसे ही न्यू ब्लॉग के साथ में, न्यू न्यू रेसिपी के साथ।